हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन इन लंडवरे देतीमन, सैनिक स्कूल सिक्षक भरती का अड़र्टीजमेंट जारी हुआ है, जहां लास्ट डेट आठ सितंबर रहने वाली है, आवेधन स्टार्ट हो चुके है, उम्र जो है यहां पर 21 से 35 वर्स तक के स्टूडेंट अप्लिक है, तो वो भी सारी चीज़े हम देखेंगे, तो जितनी भी गॉर्मेंट प्राइवेट या कॉंट्रेक्ट बेस पर वेकेंसी आती है, तो मेरा उद्देश्य रहता है, समय पर आप लोगों के पास पहुंच सके, इसलिए पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अगर आपन तक नहीं किया है, बैल बटन को प्रेस कर लें, जितनी भी वीडियो बनते हैं, तो उनकी सूचना आप लोगों तक आपके मोबाइल पर समय पर मिल सके, कई बार वो वेकेंसी की लास्ट डेट निकल जाती है, और तब जो है वो स्टूडेंट को पता चलता है, तो इसके लि पड़ा है, यहां का मैनेजमेंट जो है वो काफी अच्छा है, देखिए इस तरीके का स्कूल है, और यहां के टीचर, यहां के स्टूडेंट, बहुत ही अलग यहां का रुतवा होता है, यहां पर स्टूडेंट जो पढ़ते हैं, तो वह भी आगे जाके ऑफिसर ही बनते ह हैं, तो यहां पर जो है वो टीचर बनके आना, यह अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है, अब हम देख लेते हैं, कौन-कौन से सब्जेक की यहां पर वेकेंसी है, यहां पर क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, सैलरी जो है वो काफी अच्छी आप लोगों को यहां पर मिलेगी, पहले आपको 11 महीने के लिए रखा जाएगा, उसके बाद आपका वर्क देखा जाएगा, यदि आपका बहुत अच्छा रहता है, तो आपको यह रख लेते हैं, नेक्स्ट येर जो है वो आगे बढ़ाते हुए जाते हैं, यह चीज नोटिफिकेशन में में म आपने पढ़ा हो, साथ में आपने minimum 4 year diploma अगर किया है, तो आप application कर पाएंगे, अगर आपने master degree की है, fine art में, fine art painting के साथ, या sketching specialization के साथ, तो भी आप यह application कर सकते हो, बाकि desirable qualification की 2 साल का experience जो है वो चाहिए, तो यह जो है, हम कह सकते हैं कि अन्यम है, यानि अगर आपके वा qualification यानि compulsory जो है, वो मैंने आपको बता दी, 35,000 आपको salary मिलेगी, monthly, 21-35 साल तक की student यहां पर application कर सकते है, music teacher जो है, इसकी जो qualification है, 5 year study in music institution, 5 साल आपने music institution में जो है, वो पढ़ाई की हो, music teacher की, या फिर post graduate degree है, या आपने bachelor degree with music से किया है, या आपने higher secondary या senior secondary with any one of the following, अब ये जो है, music के जो student है, वो ही समझ पाएंगे, कि संगीत, विसार्द, examination of, गंधर्व, महाविद्यालय मंडल, या बॉम्बे, और जो भी है, आप लोग जो है, यहां पर देख लें, ठीक है, यहां पर 28,000 salary मिलेगी, और 21-35 साल जो है, यहां पर उम्र रखी गई है, next यहां librarian की जो vacancy है, तो graduate मांगा गया है, और साथ में library science में degree diploma होना चाहिए, 35,000 salary रखी गई है, और 18-50 साल तक जो है, यहां पर उम्र मांगी गई है, lab assistant biology की जो vacancy है, तो यहां पर intermediate science with biology, यानि की आपके पास 12th science system के साथ और biology एक subject के रूप में आपने पढ़ा होना चाहिए, 20,000 आपको मिलेंगे, यहां पर 18-50 साल उम्र रखी गई है, next यहां पर PTI की vacancy female की है, bachelor degree in physical education, यहां आपने diploma अगर किया है physical education में, ठीक है, तो यहां पर कहा गया है कि bachelor degree physical education में और साथ में diploma physical education में, यह मांगा गया है आपका 25,000 salary है, office superintendent के लिए यहां पर कहा है graduate with 5-year office experience, आपके पास जो है किसी भी school में पढ़ाने का, या फिर आपने बैंक में अगर काम किया है, ठीक है, तो वहां का, आपके पास 5 साल का जो है अगर experience है, graduation के साथ में, तो आप यहां पर application कर सकते हो, 28,000 आपको salary यहां पर मिलने वाली है, उसके बाद अगर आपने psychology में किया है, bachelor degree, pass या honors, किसी भी recognized university या institution से, और साथ में आपके पास diploma है, counseling का, guidance का, तो आप यहां apply कर पाएंगे, 26,250 रुपे पर मन्त आपको यहां पर मिलने वाली है, KVS, NVS, इससे अधिक salary जो है, वो सैनिक स्कूल की है, ठीक है, 21-35 साल यहां पर उम्र रखी गई है, counselor की, 11 महीने तक आप लोग यहां job कर उसके बाद जो है, the principal has the authority to terminate the service of contractual staff appointed by him under his own powers without assigning any reason, यह आपकी जो service है, उसको आगे बढ़ा भी सकते हैं, यदि आपने यहां पर बहुत अच्छा काम किया, आपकी relation जो है, यहां पर principal से काफी अच्छे रहते हैं, बिना किसी जो है reason को जाने, यह आपकी job को, आपकी service को जो और इसका जो format है, यानि application करने का वो बिल्कुल इसी PDF फाइल में, नीचे दिया हुआ है, यह आप देख सकते हैं, सैनिक स्कूल जहां सी, तो यहां पर जो है, आप लोग सारी चीज़ें जो है भाड़ लेंगे, category किस category से आप बिलोंग करते हैं, यहां पर general category से तो यू आर लिखेंगे, बागी और जो है, जिस भी category में आते हैं, आप यह लिखेंगे, बागी अपना नाम, पता, address, email ID जो है, वो आप लोग जरूर अच्छे से जो है, जो current email ID हो, वो ही आप यहां डाले, passport, size, photograph, इसके अलावा जितनी भी qualification है, experience अगर है, तो लिखें नहीं है, तो च application form जो है, इसका link में आप लोगों को दे दूँगी, description box में, यह इसकी main website है, और आप लोगों खुद भी जो है, screenshot ले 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 आप, और खुद भी जो है, यहां पर जाकर यह सारी चीज़ें देख सकते हैं, तो आप लोगों को application form के साथ, मैं with self-attested copy of certificate, अपने जितने भी certificate है अपनी mark sheet है, 10th के बाद की, वो सभी जो है, वो आप लोगों को इसी के साथ जो है, वो attest कर देनी है, यानि उसी के साथ जो है, वो लगा देनी है, और जो है, post करना है आप लोगों को, और लिफाफे के ऊपर जो है, वो आप अच्छे तरीके से जो है, यह जरूर mention करेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है, application for the post of, write the name of post, किस post के लिफाफे कर रहा है, वो लिखना है, must be written in capital letter, capital letter में लिखना है, ठीक है, the top of application envelope, जो application envelope है, उसके ऊपर लिखना है, आप लोगों को, capital letter में, अच्छे और साफ, handwriting में, candidate are required to send their application through registered post करनी है, speed post करनी है, आपको simple post नहीं करनी है, ठीक है, ध्यान रखना, by hand application will not be accepted, ठीक है, by hand भी जो है, वो असेप्ट नहीं किया जाएगा, तो last date जो है, यहाँ पर 8 सितंबर 2023 रखी गई है, यहाँ पर आपका जो है, एक exam होगा, और exam जो written exam होगा, यह भी उन sort listed candidate को ही बुलाया जाएगा, जो की eligibility criteria को fulfill कर रहे होंगे, ठीक है, उनकी qualification जो है, जो की यहाँ पर मांगी गई है, अगर वो पूरी होती है, तो ही आपको written exam के लिए बुलाएंगे, उसके बाद skill test होगा, या फिर आपका interview लिया जाएगा, सारी चीज़े मैंने आप लोगों को detail में बता दी है, सैनिक स्कूल जहांसी से vacancy है, और यह कहाँ है, उत्तर प्रदेश में है, बाकी चीज़ें जो हैं, आप लोग और भी अच्छे से वीडियो में, thank you